अगर मैं मान लूँ कि ये जो कपड़ा है, ये मेरी स्किन है और इसको मैं इस तरीके से श्रिंक कर दूँ तो आप देख सकते हैं कि कैसे फाइन लाइंस और रिंकल्स इस कपड़े पे नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस कपड़े की जो इलास्टिसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। और अगर मैं इस कपड़े की बात करूँ तो इसको मैं कितना भी श्रिंक कर लूँ, इस पर किसी भी तरह की फाइन लाइन और रिंकल्स नहीं पड़ेंगे, क्योंकि इसकी जो इलास्टिसिटी है वो बहुत ही अच्छी है। और सेम यही फंडा एप्लीकेबल होता है हमारी स्किन के साथ भी। हमारी स्किन जब यंग होती है, प्लम्प होती है, तो उसकी जो इलास्टिसिटी होती है और कोलाजन प्रोडक्शन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए हम लोगों को फाइन लाइंस और रिंकल्स नहीं होते हैं। लेकिन जैसे जैसे हमारी एज बढ़ने लगती है, हमारी जो स्किन है वो अपनी इलास्टिसिटी भी खोने लगती है, कोलाजन प्रोडक्शन भी कम हो जाता है और इसलिए हमें एजिंग का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि इन परमानेंट लाइंस और रिंकल्स को आप लोग कैसे हटाते हैं? जी हाँ, आप इसको आयरन करते हैं। आप अपनी जो शर्ट है, जो जो भी आपका कपड़ा है जिस पे भी आपको रिंकल्स पड़ गई हैं, आप उसको आयरन करते हैं। और सेम यही टेक्निक आज हम लोग अपनी स्किन पे भी अप्लाई करने वाले हैं। तो अगर आपकी स्किन में भी एजिंग के साइंस दिखने शुरू हो गए हैं, रिंकल्स और फाइन लाइंस दिखनी शुरू हो गई हैं, और एजिंग के साथ साथ जो बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे हमारे फेस पे ब्लेमिशेस हो जाते हैं, डार्क स्पॉट्स हो जाते हैं, स्किन की इलास्टिसिटी जो है वो कम हो जाती है, डल हो जाती है हमारी स्किन, बिल्कुल भी प्लम्प नहीं रहती है, सॉफ्ट नहीं रहती है, तो इन सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए मेरा आज का जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए काफी इन्फॉर्मेटिव साबित होने वाला है गाइज, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो उसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल फ्री है। और अगर आज आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं अपने चैनल पे शेयर करती हूँ ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो कि आपके काफी काम आ सकते हैं। पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी आपको पता तो चलना चाहिए ना। और गाइज अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। So without any further ado let's start the video.
Skin ironing facial massage को करने से पहले आप अपने फेस को और अपने हैंड्स को अच्छे से वॉश कर लें और फिर आपको अपने फेस को और अपने नेक एरिया को फिंगर्स की हेल्प से इस तरह से टैप करना है। इस तरीके से टैप करने से आपका जो फेस है वो मसाज रेडी हो जाता है। इसके बाद आपको वर्जिन Coconut ऑयल लेना है। आप चाहे तो कोई भी मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं या फिर फेशियल ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र या ऑयल अपने पाम पे लेना है और उसे इस तरीके से रब करके उसे अच्छे से एक्टिवेट करना है और फिर इस मसाज ऑयल को आपको अपने फेस पे इस तरीके से अप्लाई करना है। सबसे पहले हम उन लाइंस की मसाज करेंगे जो कि सबसे ज़्यादा हमारे फेस पे विजिबल होती हैं। मैं लाफिंग लाइंस की बात कर रही हूँ, ये हमारी नोज़ से स्टार्ट होते हुए हमारी चिन तक जाती हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपनी टंग को इस एरिया में इस तरीके से स्टैंड आउट करना है। जैसे कि आप जब अपर लिप्स थ्रेडिंग कराते हैं तो अंदर से अपनी टंग से अपने चीक्स को प्रेशर देते हैं और फिर आपको अपनी फिंगर्स की हेल्प से फाइव टाइम्स क्लॉकवाइज और फाइव टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज इस मसाज को करना है और फिर आप धीरे धीरे इस काउंट को बढ़ाकर टेन तक कर सकते हैं।
नंबर टू पे जो सबसे ज़्यादा विजिबल लाइंस होती हैं, वो होती हैं हमारे अंडर आई एरिया की लाइंस। और इसके लिए जब भी आप कोई स्किन केयर प्रोडक्ट, कोई आई क्रीम या फिर ये फेशियल मसाज करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने फेस को ओ शेप में बनाना है, जैसे कि मैं अभी बना रही हूँ। उसके बाद आपको स्काई की तरफ देखना है और इस तरीके से प्रोडक्ट को अप्लाई करना है। आपको अपने फोरहेड को और आईब्रोज़ को स्ट्रेच नहीं करना है। Next area is our eye area, जहाँ पे हमें क्रोज फीट की प्रॉब्लम हो जाती है और ऐसा स्किन की इलास्टिसिटी के डिक्रीज़ होने की वजह से हो सकता है। इसके लिए आपको सबसे पहले एक हाथ से अपनी आँख को इस तरीके से बंद करना है और दूसरे हाथ को नकल बना के इस तरीके से आपको अपनी स्किन की आइनिंग करनी है फाइव टाइम्स, और यही चीज़ आपको दूसरी आँख के साथ भी करनी है। इन सभी स्टेप्स में हम लोग स्ट्रेच एंड मसाज की टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है हमारे स्किन की आइनिंग के लिए। अगला एरिया जहाँ पर कि सबसे ज़्यादा हम लोगों को एजिंग के साइंस नज़र आते हैं, वो है हमारे आईब्रोज़ के बीच का एरिया। इन लाइंस को हम लोग फ्रॉन लाइंस भी कहते हैं और इसके लिए आपको सबसे पहले इस तरीके से नकल बना के अपनी स्किन को पकड़ना है और दूसरे हाथ से इस तरीके से आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करनी है। फाइव टाइम्स इस स्टेप को रिपीट करने के बाद आपको अगेन नकल बना के इस तरीके से अपनी स्किन को स्ट्रेच करना है और अपनी स्किन को आयन करना है। इसके बाद हम फोरहेड लाइंस की मसाज करेंगे और क्योंकि फोरहेड लाइंस इस तरीके से ऊपर की तरफ होती हैं, इसलिए हम नकल बना के इसे नीचे की तरह इस तरीके से स्ट्रेच करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इसमें हम stretch and massage technique use कर रहे हैं। इस मसाज को हमें ऊपर की तरफ नहीं करना है, इस मसाज को हमें ऊपर से नीचे की तरफ इस तरीके से करना है। एंड फ्रेंड्स, इसके बाद बारी आती है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक एरिया की, जहां पर कि सबसे ज़्यादा लाइंस विजिबल होती हैं, वो है हमारा नेक का एरिया। क्योंकि हम नीचे की तरफ देखते हैं, सोते वक्त भी हम नीचे की तरफ देख रहे होते हैं, इसलिए आपको इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले ऊपर की तरफ देखना है, अपनी टंग को बाहर निकालना है, फाइव सेकेंड्स तक होल्ड करना है और वापस अपनी पोजीशन पे आ जाना है। सो गाइज, आज के वीडियो में हमने कॉन्सेंट्रेट किया उन एरियाज पे जहां पर कि सबसे पहले हमें एजिंग के साइंस नज़र आते हैं, चाहे वो लाफिंग लाइंस हो, क्रोज फीट हो, फ्रॉन लाइंस हो या फिर फोरहेड और नेक एरियाज की लाइन हो। तो आप भी इन एक्सरसाइजेस को कीजिए रोज रात को सोने से पाँच मिनट पहले और पाइए सुंदर यूथफुल स्किन। एंड गाइज, आज का गिव अवे क्वेश्चन है कि आपका हेल्दी स्किन मंत्रा क्या है। And with that I am signing off. Bye bye, take care and be beautifully best.